हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saurabh. आज की video में हम आपको बताएंगे कि अगर किसी व्यक्ति को बहुत अधिक नींद आती है तो इसके क्या कारण हैं और इसे दूर करने के क्या उपाय हैं। कुछ लोग अपनी खराब जीवन शैली के कारण बहुत कम सोते हैं, तो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो रात भर भरपूर सोने के बाद भी दिन में सोना चाहते हैं। दरअसल ये समस्या हाइपरसोमनिया कहलाती है। तो आइए आज की video में हम आपको इस sleep डिसऑर्डर के बारे में बताते हैं। नंबर वन, हाइपरसोमनिया के कारण। ये तो हम सभी जानते हैं कि शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रहने के लिए प्रत्येक दिन कम से कम सात से आठ घंटे की नींद लेनी जरूरी है। यदि आप हर दिन छः घंटे से भी कम सोते हैं या फिर आठ घंटे से भी ज़्यादा सोते हैं तो ये दोनों ही स्थितियां आपकी सेहत के लिए नुकसानदायक साबित हो सकती हैं। कुछ लोग बहुत कम सोते हैं, इसकी वजह होती है देर तक जागकर मोबाइल या टीवी देखना, ऑफिस का काम निपटाना या फिर कोई अन्य शारीरिक समस्या के कारण जल्दी नींद नहीं आती है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्हें सारा दिन नींद ही आती रहती है या नींद आने जैसा महसूस होता है। अत्यधिक नींद आना भी सेहत के लिए सही नहीं है। यदि आप सात से आठ घंटे की नींद ले रहे हैं, इसके बावजूद भी आपको नींद आती है तो ऐसा होने के कारणों को आपको जरूर जान लेना चाहिए। यह कोई गंभीर शारीरिक समस्या भी हो सकती है। नंबर टू, क्या होती है अधिक नींद आना? अगर आपको बार-बार नींद आती है या सोने का मन करता रहता है तो इस समस्या को हाइपरसोमनिया कहा जाता है। सात से आठ घंटे पर्याप्त नींद लेने के बाद भी जब आपको नींद आती रहती है तो यह एक प्रकार का sleep डिसऑर्डर है। नंबर थ्री, क्या है हाइपरसोमनिया? एक रिपोर्ट्स के अनुसार हाइपरसोमनिया एक ऐसी स्थिति है जिसमें आपको दिन के समय अत्यधिक नींद महसूस होती है। यह रात में देर तक पर्याप्त सोने के बाद भी हो सकती है। हाइपरसोमनिया को दिन में अत्यधिक नींद आना कहलाता है। अगर किसी व्यक्ति को हाइपरसोमनिया हो जाता है तो उसे दिन में अत्यधिक नींद आती है। हाइपरसोमनिया एक प्राइमरी या सेकेंडरी स्थिति हो सकती है। सेकेंडरी हाइपरसोमनिया किसी मेडिकल कंडीशन का परिणाम हो सकती है। जिन लोगों को हाइपरसोमनिया यानी अत्यधिक नींद आने की समस्या होती है, उन्हें दिन में किसी भी काम को करने में परेशानी हो सकती है, क्योंकि वे अक्सर थके हुए महसूस करते हैं, जो एकाग्रता और ऊर्जा के स्तर को प्रभावित कर सकता है। नंबर फोर, अधिक नींद आने या हाइपरसोमनिया के कारण। प्राथमिक या प्राइमरी हाइपरसोमनिया कई बार मस्तिष्क प्रणालियों में समस्याओं के कारण होता है जो नींद और जागने के कार्य को नियंत्रित करते हैं। वहीं सेकेंडरी हाइपरसोमनिया उन स्थितियों का परिणाम होता है जो थकान या अपर्याप्त नींद का कारण बनती हैं। उदाहरण के लिए sleep एपनिया हाइपरसोमनिया का कारण बन सकता है, क्योंकि sleep एपनिया में रात में सांस लेने में परेशानी होती है, जिससे लोगों को कई बार रात में नींद नहीं आ पाती है। कुछ दवाओं का सेवन भी हाइपरसोमनिया का कारण बन सकती है। बार बार नशीली दवाओं और शराब के सेवन से भी दिन में नींद आ सकती है। अन्य संभावित कारण जैसे थायराइड फंक्शन का कम होना या फिर सिर में कोई चोट लगना हो सकता है। नंबर फाइव, हाइपरसोमनिया का खतरा किसे अधिक है? जो लोग दिन में बहुत अधिक थकान महसूस करते हैं उनमें हाइपरसोमनिया का खतरा सबसे अधिक होता है। इन स्थिति में sleep एपनिया, किडनी, हृदय, मस्तिष्क की स्थिति, असामान्य डिप्रेशन और थायराइड कम होना आदि शामिल हैं। अमेरिकन sleep एसोसिएट के अनुसार यह स्थिति पुरुषों के मुकाबले महिलाओं में अधिक होती है। जो लोग अल्कोहल, स्मोकिंग का अधिक सेवन करते हैं उनमें भी हाइपरसोमनिया होने का जोखिम रहता है।
नंबर सिक्स, हाइपरसोमनिया के लक्षण। यदि किसी व्यक्ति को बहुत अधिक नींद आती रहती है तो उसे हाइपरसोमनिया की समस्या हो सकती है। हाइपरसोमनिया का मुख्य लक्षण लगातार थकान महसूस करना है। इससे ग्रस्त लोग दिन में कभी भी कई दफा झपकी ले सकते हैं। ऐसे लोगों को लंबी अवधि की नींद से जगाने में भी कठिनाई होती है। ऐसे लोगों में थकान के अलावा निम्न लक्षण पाए जाते हैं, जैसे कम शारीरिक ऊर्जा, चिड़चिड़ापन महसूस होना, चिंता, भूख में कमी, सारा दिन सोना, कुछ भी याद रखने में परेशानी होना, बेचैनी महसूस करना जैसे लक्षण नजर आ सकते हैं। नंबर सेवन, अत्यधिक सोने से बचने के उपाय। यदि आप चाहते हैं कि रात में अच्छी नींद आए तो आप देर रात तक जागकर टीवी, मोबाइल ना चलाएं। समय पर ऑफिस का कार्य खत्म करने की कोशिश करें। रात में सोते समय अधिक हैवी फास्ट फूड ना खाएं, हल्का फुल्का खाना खाकर ही सोएं। अगर आपको शराब, धूम्रपान की आदत बहुत ज़्यादा है तो इसे कम कर दें। आप कब सोएंगे, कब उठेंगे, इसका एक समय निर्धारित करें। वजन पर कंट्रोल रखें, वरना आपको आगे चलकर परेशानी होगी। स्वस्थ खान-पान और पौष्टिक चीज़ों को शामिल करें। सोने के कमरे का वातावरण शांत हो और अल्कोहल का सेवन कोई ना करे। देर तक जागकर प्रत्येक दिन काम ना करें। उन दवाओं के सेवन से बचें जो उन्निंदापन का कारण बनती हैं। साथ ही देर रात तक काम करने से भी बचना चाहिए। तो दोस्तों, ये थे बहुत अधिक नींद आने के लक्षण और इससे बचने के उपाय। तो अगर आपको video अच्छी लगी हो तो video को एक लाइक और अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत।